अपनी बेटी हो तो फिर पो मरें तो फिर मता चले क्या बेटी का दुख होता गुवर्मेंट कैसे बोलती है बेटी बुचाओ बेटी पढ़ाओ क्या बेटी को इतना पढ़ा घर जलाने के लिए दिया तस्वीरें आप इस समय जो है वो सिद्रा से देख रहे हैं यहाँ पर मैं आपको बता दू कि एक युवदी की मौत के बाद मामला इतना गर्मा गया कि युवदी के माईके वालों ने युवदी के ससुराल में आकर वहाँ पर तोड़ फोर शुरू कर दी तस्वीरें आप देख सकते हैं कि इतने गुसे में थे युवदी के परिवार वाले की उन्होंने ससुराल में आकर जितना भी समान था उसे तोड़ फोर दिया और कुछ समान को जो है बीच सड़क में रख कर जो है वो जला दिया पुलिस मौके पर पहुंची पुलिस ने समझाने का बहुत पर्यास किया और ये बता जा रहा है कि पहले ये मामला सामने आता है कि युवदी ने आतम हत्या की है पर परिवार वाले जो युवदी के परिवार था वो अरोप लगाते हैं कि ये आतम हत्या नहीं है हमारी बेटी की हत्या की गई है और लगातार ससुराल वाले जो है ये दहेज की मांग करते थे और दहेज को लेकर ये इससे पहले भी हमारी लड़की को जो है वो प्रताडित करते थे और ये तस्वीरें इस समय जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये तस्वीरें सिद्रा से कि दहेज दे लाची हैं एक छे महीने दे मासूंधी दी माता दा दा कतल हो जांदा है आज गुसआई लोकाणिया थे तोड़ फोड गिते हैं रिकिन ए जिला रुक है कई दू रुकना है कई दू रुकना है कई दू साड़ी पिचें कि इन्साफ मिलना है कई दू दू लिए बच्चियां पैदा करने हैं उन्दे बेया उन्दे बेटी पढ़ा हो बेटी बचाओ तो ओदे बाद जाई यह ससुराल आले उसी मार दे रहाँ है आहें लोग हैं काँदोरी बरदाश करना है अज़ सारे लोग परेशान उन्दे बेया लेकिन मैं कनून की अगया दुर्फियास करना जाना कि कैसा कनून है कि एक कार्दा बुंता बदा चरीक बच्चा बच्ची शे मिने बच्चे दा समिए ओँ मरीन दी है और दो चार साल बाद उसी परती है बायत बरी मिलिया ना इन स बच्ची दा बेटी पड़ाओ बेटी बचाओते है लेकिन जला बेटी यह करना है यह ने गल्ला हूं दियान मेरे क्याले है कनून दी जड़ी है कोदने कुदा कमी रहें दी है तो दो-चार साल परती शुर्किन दे ऐसे लोकें की बेच्ची चोहराय था फांसियों ने जा अज परती बच्चाब और परती देखेंगे अज़कार कोई जीव चली दा यह जाए जिस परादी परादी पैंड जालें दी जिस माधी बेटी चलीं दी है उन्हें के तो राखों की बर्दाश करो बर्दाश नी करें लेकिन साड़ा संसकारी काम है तोड़ फोड़ करी है के करके मिद जरा बच्छा मासूम बच्छा जरा अठमीन दा बच्छा रही है उसी जला नोजमा उसी के जबाब देगे कि तेरी मात ने किंजा के वहाद किंजा उने प्राण देते हैं इसा दरिंद का तुन्दे मल ले तुन्दे कोदा भी कोड़ी तांकर ना वहाँ उसी सजा देओ अपनी कोड़ी मुरवाने को लो पहला है उस बंदे की पहला सजा मिलने चाहिए साब युवर आपूच सबा के पूरे बदक्ष राजन सिंग हैपी भी जो है इसमें सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कप तक तक यह सब चलेगा की दहेज के पीछे लगातार लड़कियों को जो है वो परतारित किया जाएगा और इस पर जरूर जो है वो कारवाई होनी चाहि जो है और पी बची को ना मार पाए इनको ऐसी सजा दलवारा क्या लगता है यह सभी उन लोगों के लिए नसीएट है जो बेटियों को दहेज के लिए मारते हैं कि लालिची थे पांच पांच कऱ़र रप्या देटेते ते थे थे इनको फुर भी उसको मार दिया अनोगों नहा तो भी निसियत मिली होगी जो तहेज मांगते हैं बहुत डूना लेकर बैठेंगे फिर पारी पीएंगे नहीं शोड़ेंगे हम कुछ पी उनका सदिया अब इदर आए तो फिर उनको पड़ा ना कैसे कि इसी की बैटी मारी जाती है हर बार बोलते हैं तारच करते थे पैसला जब जबार दिया तो उसको मार दिया तो मते आपको अक्टर बैठेंगे जब ता उसका पटी नी आया इसा संसकार नी होगा तो फासी की सजाओ